नमस्कार, आप सुन रहे हैं the Bollywood radio और मैं हूं आपके साथ Anoop Aakash Verma. दोस्तों, ये कहानी नवीन निश्चल की है। नवीन निश्चल ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत सदाबहार रेखा के साथ की थी। फिल्म थी Sawan Bhado. Sawan Bhado में रेखा और नवीन निश्चल दोनों की ये चूंकि पहली फिल्म थी, हालांकि इसके बारे में नवीन निश्चल ने एक इंटरव्यू में कहा था कि इस फिल्म में मिली कामयाबी के बाद उनको कभी पीछे मुड़कर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ी। फिल्म की कहानी एक अमीर घराने के लड़के की है जिसकी सौतेली माँ और बहन उसे नापसंद करते हैं। कई दफ़ा मारने की कोशिश भी की। बॉलीवुड की खासियत है कि हीरो कभी मरता नहीं। फिल्म के आखिरी में कहानी कुछ ऐसे मोड़ लेती है कि सौतेली माँ सुलोचना खुद ही अपने गुनाह कबूल कर लेती है। अगर आज के दौर के हिसाब से देखा जाए तो इस फिल्म में कुछ भी खास नहीं था, लेकिन करीब तीन दशक पहले ऐसी फिल्मों को सिर आंखों पर रखा जाता था। हालांकि इस फिल्म का ये गाना बेहद मशहूर भी रहा था, कई गाने इस फिल्म के मशहूर थे। नवीन निश्चल की बेहतरीन फिल्मों को अगर याद किया जाएगा तो उस लिस्ट में एक नाम होगा धुंध। साल उन्नीस सौ तिहत्तर में आई थी और बी आर चोपड़ा की बेहतरीन फिल्मों में से एक है। अगाथा क्रिस्टी के नॉवेल पर बनी ये सस्पेंस थ्रिलर फिल्म उस दौर में काफ़ी कामयाब रही थी। इस फिल्म में नवीन निश्चल ने चंद्रशेखर का किरदार निभाया था, जिससे एक धुंध भरे दिन एक एक्सीडेंट हो जाता है। मदद के लिए वो पास के घर चला जाता है, जहां उसके पल्ले एक लाश पड़ जाती है और मिलती है गन थामे रानी नाम की एक लड़की, जो बताती है कि उसके अपने पति का उसने मर्डर कर दिया है। और आगे का घटनाक्रम भी काफ़ी रोचक है, आप कभी फुर्सत मिले तो फिल्म देखिएगा। हम सब ने अपनी ज़िंदगी के उस दौर में जब इश्क होता है, मोहब्बत होती है, एक गाना ज़रूर गुनगुनाया होगा और गाने के बोल हैं, तुम जो मिल गए हो तो ये लगता है कि जहां मिल गया। ये मीठा गाना नवीन निश्चल और प्रिया राजवंश पर फिल्माया गया है। हंसते जख्म फिल्म का ये गीत आज भी लोगों की जुबां पर रहता है।
एक फिल्म आई हाल फिलहाल में, हाल फिलहाल में क्या कुछ साल पहले, खोसला का घोंसला। छोटे बजट की फिल्म थी लेकिन धुआंधार सफल रही। एक फ्रॉडिये के साथ फ्रॉड करना था और उसको वो ज़मीन बेचनी है जो है ही नहीं। इसके लिए एक एन आर आई चाहिए था और ये एन आर आई इस फिल्म में नवीन निश्चल बने हैं। वो एन आर आई का किरदार निभाते हैं। एक थिएटर ग्रुप चलाने वाले बापूजी ये ठगी करने के लिए राज़ी तो हो गए हैं लेकिन डरे हुए हैं और उस डर को बहुत बेहतरीन ढंग से नवीन निश्चल ने पर्दे पर उतारा था। नवीन ने अपने समय की हर लीडिंग एक्ट्रेस के साथ काम किया। रेखा हो या राखी, सायरा बानो हो या फिर आशा पारेख, हर किसी के साथ अलग अलग किरदार में नजर आए नवीन निश्चल। लेकिन हर एक्टर की तरह नवीन ने भी फिल्मी दुनिया का कड़वा सच झेला है। एक किस्सा तो वो खुद बताते हैं। वे एक फिल्म के प्रीमियर में मेट्रो थिएटर जा रहे थे। उन दिनों इम्पाला नाम की एक कार बड़े लोगों की पहचान हुआ करती थी। नवीन भी इसी कार से थिएटर पहुंचने वाले थे। मेट्रो थिएटर के बाहर सभी पत्रकार बड़े बड़े दिग्गजों का इंतजार कर रहे थे। जैसे ही नवीन की कार वहां पहुंची, आदतन पत्रकार अपना कैमरा लिए उस कार की ओर भागे। नवीन निश्चल ने कार का दरवाज़ा खोला, बाहर आए। उन्हें देखते ही सारे कैमरे नीचे झुक गए। पत्रकारों के चेहरे पर आई उत्तेजना यूं लगा कि कहीं खो गई। और वजह सिर्फ इतनी सी थी कि कुछ समय से नवीन की फिल्में बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास चल नहीं रही थीं। नवीन की ज़िंदगी का वो लम्हा अक्सर उन्हें मायूस कर देता था। अपने करियर में ही नहीं, असल ज़िंदगी में भी नवीन ने काफ़ी उतार चढ़ाव देखा है। नवीन और उनके भाई प्रवीण को उनकी दूसरी पत्नी गीतांजलि के खुदकुशी मामले में गिरफ्तार किया गया था। नवीन का कहना था कि उस सुसाइड के जिम्मेदार वो नहीं बल्कि उनकी पत्नी का डिप्रेशन था। उन्नीस मार्च दो हज़ार ग्यारह को नवीन मुंबई से पुणे जा रहे थे अपने दोस्त गुरमीत और रणधीर कपूर के साथ होली मनाने। रणधीर उन्हें पुणे के रास्ते में मिलने वाले थे और इससे पहले कि वो मुलाकात हो पाती, नवीन की अचानक हार्ट अटैक से मौत हो गई।